आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन क्या है दैट हमारे पास ट्रिपलेट्स गिवन है और हमें वेरीफाई करना है कि ये सारे जो ट्रिपलेट्स हैं, क्या वो Pythagorean triplets हैं या नहीं है, ठीक है। तो Pythagorean triplets क्या होते हैं? सपोज हमारे पास एक ट्रिपलेट है ए बी एंड सी, ठीक है, और इसमें से जो सबसे बड़ा नंबर है वो क्या है, बी है। तो हम चेक करते हैं कि जो सबसे बड़ा नंबर है क्या उसका स्क्वायर बाकी दोनों नंबर के स्क्वायर के सम के इक्वल है या नहीं है। अगर ये इक्वल है then we can say that it is it is a Pythagorean triplet, ठीक है। तो क्वेश्चन में सबसे पहला ट्रिपलेट हमें क्या गिवन है, थ्री फोर एंड फाइव, ठीक है। इसमें से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, फाइव है। तो फाइव का स्क्वायर क्या होगा, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। और बाकी जो दो नंबर्स हैं उनके स्क्वायर का सम करते हैं, तो थ्री स्क्वायर प्लस में फोर स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर होगा नाइन एंड फोर का स्क्वायर होगा सिक्सटीन और ये भी इक्वल होगा ट्वेंटी फाइव के, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कि ये दोनों इक्वल हैं, so it is a Pythagorean triplet, ठीक है। सेकंड ट्रिपलेट चेक करते हैं। सेकंड ट्रिपलेट है फाइव ट्वेल्व एंड थर्टीन। तो इसमें से सबसे बड़ा नंबर क्या है, थर्टीन है। थर्टीन का स्क्वायर करेंगे तो ये आ जाएगा वन सिक्सटी नाइन के इक्वल, ठीक है। अब बाकी दोनों नंबर के स्क्वायर का सम करते हैं, तो फाइव का स्क्वायर प्लस में ट्वेल्व का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव प्लस में ट्वेल्व का स्क्वायर होता है वन फोर्टी फोर, ऐड करेंगे तो आ जाएगा वन सिक्सटी नाइन। तो देख सकते हैं ये दोनों इक्वल हैं, so it is a Pythagorean triplet, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है एट कॉमा फिफ्टीन कॉमा सेवनटीन, ठीक है। तो सबसे पहले सबसे बड़ा नंबर क्या है यहाँ पे, सेवनटीन है, तो करेंगे सेवनटीन का स्क्वायर, ये इक्वल होगा टू एटी नाइन के इक्वल, ठीक है। देन बाकी दोनों नंबर के स्क्वायर का सम करते हैं, तो एट का स्क्वायर प्लस में फिफ्टीन का स्क्वायर, एट का स्क्वायर होता है सिक्सटी फोर प्लस में फिफ्टीन का स्क्वायर होता है टू ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो ऐड करेंगे तो बनेगा टू एटी नाइन। तो देख सकते हैं ये दोनों इक्वल हैं, ठीक है। तो ये भी एक Pythagorean ट्रिपलेट है, ठीक है। अब चेक करते हैं नेक्स्ट जो लास्ट हमारे पास क्या है, twenty four comma twenty five comma seven, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव सबसे बड़ा है यहाँ पे, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर क्या होता है, it is equal to six twenty five, ठीक है। नेक्स्ट बाकी दोनों बचे हैं उनका स्क्वायर का सम करेंगे, ट्वेंटी फोर स्क्वायर प्लस में सेवन का स्क्वायर, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर का स्क्वायर इक्वल होता है फाइव सेवेंटी सिक्स के, प्लस में सेवन का स्क्वायर होता है इक्वल टू फोर्टी नाइन, ठीक है। इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास बनेगा सिक्स ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कि ये दोनों क्या है, इक्वल है। तो यहाँ से हमारे पास क्या बना कि ये भी एक Pythagorean triplets है। तो हमारे पास जितने भी ट्रिपलेट गिवन है इस क्वेश्चन में वो सारे ही Pythagorean triplets हैं, ठीक है। तो ये हमारा आंसर था।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।